होली का त्योहार एक महीने पहले निकल चुका है, लेकिन Amethi में कांग्रेस कार्यालय में आज इसे खेला जा रहा है, क्योंकि कांग्रेस की जिस घोषणा का इंतजार पार्टी के कार्यकर्ता कर रहे थे वो अब हो गया है। Rahul Gandhi को कांग्रेस ने Amethi सीट से उम्मीदवार बनाए जाने का ऐलान कर दिया है और अब Rahul Gandhi 3 मई को Amethi से नामांकन करेंगे। जैसे ही Rahul Gandhi के नाम का ऐलान हुआ, Amethi में खुशी की लहर दौड़ गई। Amethi के लोग 5 साल पुरानी अपनी गलती को सुधारने की तैयारी में थे, बस इंतजार राहुल के आने का कर रहे थे। कांग्रेस कार्यकर्ता भी पार्टी से यही मांग कर रहे थे कि इस बार सिर्फ राहुल, और पार्टी ने कार्यकर्ताओं और Amethi के लोगों की मांग को सुना और राहुल को उम्मीदवार घोषित कर दिया। वैसे Rahul Gandhi 2 सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए शुरुआत से ही तैयार नहीं थे। वायनाड सीट पर उनका नाम पहले से ही तय हो चुका था। वायनाड में वोटिंग भी हो गई है और वोटिंग के बाद जो फीडबैक मिला है उससे पार्टी नेता खुश दिखाई दे रहे हैं। साफ है राहुल को बड़ी जीत मिलने की सूचनाएं आ रही हैं। ऐसे में राहुल दूसरी सीट से चुनाव लड़ने से पहले इनकार कर रहे थे। दरअसल 2019 में कांग्रेस जब पूर्व, उत्तर और मध्य भारत में बुरी तरह से हार गई थी तो उसे दक्षिण भारत ने भरपूर समर्थन दिया था। केरल की 20 में से 19 सीटें कांग्रेस के नेतृत्व वाले यूपीए को मिली, तो तमिलनाडु की 39 में से 39 सीट यूपीए के हिस्से में आई थी। और इस बार इंडिया गठबंधन को 2019 से भी ज्यादा बड़ी सफलता मिलती दिखाई दे रही है और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण Rahul Gandhi को माना जा रहा है। 2022 में Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा दक्षिण भारत के राज्यों से निकली थी, जिसने कांग्रेस को यहां और मजबूत स्थिति में खड़ा कर दिया। ऐसे में राहुल दक्षिण भारत छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे और इसी के चलते Amethi सीट पर उम्मीदवार का ऐलान लटका हुआ था। दूसरी तरफ कांग्रेस हाईकमान राहुल पर दबाव बना रहा था कि वो यूपी से, खासतौर पर Amethi से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि यूपी कांग्रेस के लिए भी बेहद जरूरी है। दरअसल यूपी के सहारे कांग्रेस उत्तर, मध्य और पूर्व तीनों ही हिस्सों को संभाल सकती है, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि वो यूपी में मजबूत दिखाई दे। मल्लिकार्जुन खड़गे पहले ही चुनाव लड़ने से इनकार कर चुके थे। सोनिया गांधी भी स्वास्थ्य कारणों से चुनाव नहीं लड़ रही हैं। ऐसे में उत्तर भारत में कांग्रेस के पास ऐसा चेहरा नहीं दिखाई दे रहा था जिसे चुनाव मैदान में उतारा जा सके। इसके बाद खड़गे और सोनिया गांधी ने Rahul Gandhi पर दबाव बनाया कि वो Amethi से चुनाव लड़ने की तैयारी करें। खासतौर पर सोनिया गांधी ने राहुल से कहा कि यूपी में उनका चुनाव लड़ना कांग्रेस और इंडिया गठबंधन दोनों के लिए बेहद जरूरी है। दक्षिण भारत में तो कांग्रेस मजबूत है ही, लेकिन उत्तर भारत में भी bjp को मात देना बेहद जरूरी है और इसके लिए राहुल को ही नेतृत्व करना होगा। सोनिया गांधी ने एक तरह से राहुल को आदेश दे दिया कि उन्हें Amethi से चुनाव लड़ना ही होगा।
सोनिया के आदेश को Rahul Gandhi भी नहीं टाल पाए और उन्होंने चुनाव लड़ने के लिए हामी भर दी और इसके बाद Rahul Gandhi के नाम का ऐलान कर दिया गया। जैसे ही राहुल Amethi से चुनाव लड़ने के लिए तैयार हुए, वैसे ही 3 मई को राहुल और प्रियंका गांधी के पहले से निर्धारित कार्यक्रमों को रद्द कर दिया गया। अब प्रियंका गांधी 3 मई को Amethi पहुंचेंगी। दोपहर को Rahul Gandhi Amethi सीट से नामांकन करेंगे तो प्रियंका गांधी भी उनके साथ मौजूद रहेंगी। Rahul Gandhi के नामांकन को लेकर Amethi में तैयारियां भी शुरू हो गई हैं। गांधी परिवार के नामांकन का काम देखने वाले वकील केसी कौशिक पहले ही Amethi पहुंच चुके हैं। सोनिया गांधी के प्रतिनिधि किशोरी लाल शर्मा भी इस समय Amethi में डेरा डाले हुए हैं। उन्होंने कहा कि जो उत्साह दिखाई दे रहा है वो बता रहा है कि Amethi में Rahul Gandhi की किसी से टक्कर नहीं है। Amethi में कांग्रेस प्रवक्ता अनिल सिंह ने कहा कि राहुल की ऐतिहासिक जीत होगी। Amethi से कांग्रेस नेता दीपक सिंह ने कहा कि सारी तैयारियां हो चुकी हैं और कांग्रेस पार्टी शुक्रवार सुबह 11 बजे नामांकन दाखिल करेगी। Amethi की जनता यहां से Rahul Gandhi को उम्मीदवार के तौर पर देखना चाहती थी। पार्टी ने हमारी उम्मीदों को पूरा किया है और अब Amethi की जनता अपने परिवार के सदस्य को ऐतिहासिक जीत दिलाएगी। गांधी परिवार को Amethi की जनता अपने परिवार का सदस्य मानती है।